प्रतक बिंद्य प्रदेश के मांग को लेकर 14 दिवसी जन 28 मता यात्रा के तैसी रोली पहुझ जई माजन मो làm सर्कτίट हाउस में वादरकार सो बात करते वी पूर विदाग रक्ष्ण तियारी निकार की स्वर्गिपोर विधात्पा अध्यक्ष स्री उनिवास तियारी ने प्रतक बिंद्य प्रदेश के ये विदात्सावा से प्रस्ताव पास करा रहा है ता लेकिं दुर्बाग है कि इसके बाद भी किसी ने इस पर ध्यान नहीं दिया। बिंद्य प्रदेश नहीं बन पाया, बिंद्य प्रदेश बनाया जाने के लिए हम चारीश दिवसी जन आर्शिवाद यादर कोई प्रोटकल द्वारा बीग निर्देश का पालन करते भी यादरा निकाल रहे। प्रदेश की तरद लिए भी पश्वाelाकों से बोगर खरीदी केंदर बना कर पश्वाद़ को आर्थी कुछ से मजबूत किया जाना चाहिए। पेश्टों को भरोषव नहीं रह गया है कोई नेता आएगा और हमारे जनकल्यान की बात करेगा और उनके साथ सदय भोका होगा इसलिए मैं अभी बिस्तापन की बात करें कि मैं लड़ूँगा जब हमारे बिंद की रूप रेका ठीक से बन जाएगी और उसमें कोई एक दाओ पेच लगेगा तब हम बिस्ताप्चों की भी बात करेंगे सिंगरवली से हमारे पूरे बिंद नहीं नहीं है भारत तक को यहां सरिभनुजारफ मत्यद्द्देस की सरकार चल लइए पर हमारे बिंद प्रदेश की रूपे का बन लगी है कि यह जब बिंद प्रदेश बनेगा तो हमारा सिंगरोली क्या हो जैसे मद्द प्रदेश में आज मद्द प्रदेश का इंदोर हब है हर मामले में और राजधानी है उपराजधानी है तमाम आर्शिक राज़ानी है इसी तरह से जब बिंद प्रदेश बनेगा तो एक महत्तपूर्द भूमिका हमारे सिंगरोली की लोग की फूगी आज आज एक कहने में मुझे कोई गुर्यज नहीं है कि अकेले सिंगरोली सो बर सो तक बिंद प्रदेश को सरकार को चलाने के ल मालता लिये वापस गए इस दो लोगों को विश्वास नहीं जमता कि काउन नेता हमारे साथ देगा इस विश्वास का संकट पैदा हो गया इस दाजनी की में आज मैं आया हूं और इस बात के लिए भी साथ दिलाने आया हूं कि अगर परिक्षा में जब हम पास होगे तब आप हमारे साथ चलना आभी हम परिक्षा कि अबरे तक आपको किसी तरह से आस्तासन देने की स्थी में नहीं विंद प्रदेश बने और विंद प्रदेश में जन-जन की भागीदारी हो जन कल्याण हो इसी के लिए आप हमारां के उसकांसे से से लोले से ओपने दो में की भूब